पूछे जाने वाला एक और यहां पर हम लोग important question को discuss करेंगे जो की बहुत ही basic है जिसमें यह पूछा जाता है कि आपका which fan is started first, FD fan और ID fan and why? यानि कि जो बोलर में ID fan, FD fan यानि कि induced drag और फुर्सक drill fan लगए होते हैं इन दोनों में सब पहले कूल start किया जाता है और अगर कोई भी start किया जाता है तो उसके पीछे region क्या होता है? क्युँ इसे start किया जाता है? इसी के बारे में पूछा जाता है और इसी के बारे में हम अभी series जो कर रहे हैं ओके और यह boiler से related है अब देखिए simply अगर हमनों बात करें तो बीना अगर इधर उदर का बात किये हुए simply बात करें कि boiler में जो id fan होता है वो सबसे पहले start किया जाता है ठीक है उसके बाद ही fd fan start किया जाता है तो simply अगर कोई पूछे कि कौन सा fan start किया ज जाता है क्या इसके पीछे region है उसको भी देख लेते हैं तो सबसे पहली बात कि prevention of positive pressure यानि कि pressure जो आपका furnace में जो positive हो ना जाए इसको prevent करने के लिए आपका id fan पहले start किया जाता है जैसे लिखा है if the fd fan were started before id fan it would pressurize the furnace by pushing air into it potentially leading to positive pressure in the system तो अगर हम fd fan पहले start कर देते हैं तो आपका जो air है वो furnace में जाएगा जिसके वज़े सा furnace pressurize हो जाएगा जो की सही नहीं है इसलिए id fan को पहले start किया जाता है पहले furnace को negative किया जाता है ताकि जो भी आपका जो हम अगर fd fan चालू करें और जब air जाया furnace में तो वो उसको balance करके रखे ठीक है आपका over pressurization ना हो furnace okay next जो है pressure control तो pressure control करने के लिए भी id fan को पहले start किया जाता है जैसा कि the primary purpose of the starting the id fan first is to create the negative pressure जैसा कि मैंने पहले बोला कि जो primary purpose होता है वो आपका negative pressure create करना होता है जिसको में डाप भी कहता है within the furnace and the flugase path जो भी आपका furnace होता है गोलर का और पुरा flugase path में negative pressure create होता है this is where any combustion gases are effectively drawn out of the system यानि कि जो भी आपके furnace में unbund है माली आपका boiler आपका तुरंद बंद हुआ है या भी just कुछ दिन पहले आपका running में हुआ था उसके बाद आपने बंद किया कुछ काम हो पिर चालू हुआ तुरंद तो उस case में आपका furnace के अंदर unbund हो सकता है कुछ combustion product हो स maintaining combustion stability तो आपका furnace में combustion proper रहे इसके वज़े से भी IDFN को पहले start किया जाता by starting the IDFN first and establishing a draft the system insured that combustion product are effectively removed and that fresh air introduced by the FDFN is properly balanced for the efficient and controlled combustion यानि कि जो आपका unbund वेगरा निकल या हम IDFN चलाके और जो fresh air दिये तो जिसके वज़े से आपका efficient जो होगा वो combustion होगा ओके तो ये भी एक मदद करता है साथ में safety एक बहुत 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 इंपोर्टन रोल भी भाता है कि अगर हम starting of IDFN it creates negative pressure and purge the boiler furnace by removing any unburnt and combustible product which helps for safe operation अगर IDFN हम पहले start करते हैं तो furnace में जो भी आपका जो पहले तो negative pressure create होगा और फिर आपका furnace का एक तरह का purging हो जाएगा ठेसी ओ बेगरा होगा वो remove हो जाएगा जिसके बज़े से आपका operations होगा वो smooth और safe कहलाएगा ओके और safe होगा तो इसलिए आपका IDFN जो होता है इन्ही रीजन के वज़े से मिलने आपका safety और over pressureization को रोकने के लिए avoid करने के लिए ही IDFN को पहले start किया जाता है ठीक है simply आप कि ये जो छोटा सा वीडियो था या चोटा सा जो question था वो आप सभी के लिए helpful रहा होगा वीडियो informative लगा हो तो please वीडियो को like जरूर करे और वीडियो अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ कमी है आपको लगता कि कुछ नहीं समझ में आया या लगता है कि कुछ गलत हो गय किजे क्योंकि आप एक like करते हैं तो हमें और भी motivate मिलता है आगे वीडियो बनाने के लिए और अगर अच्छा नहीं भी लगता है ना तो dislike किजे तब ही तो मुझे पता चनल पाएगा कि जो मैं आपको content provide कर रहा हूं वो आपके लिए अच्छा हो पा रहा है या नहीं हो पा